एक इंसान के शरीर में दो इंसान होते हैं एक कहता है कि सुबह जल्दी उठना चाहिए और दूसरा कहता है कि अभी सूते रहते हैं एक कहता है कि चलो पढ़ाई करते हैं लेकिन दूसरे का पढ़ाई में मन ही नहीं लगता इसे दिल और दिमाग की लड़ाई कहा जाता है लेकिन सोचो अगर ये दोनों एक हो जाएं तो ये दोनों इनसान एक ही बात बोलें तो लेकिन ये कैसे होगा? क्या ये वाकई में संभव है? देखे दिल और दिमाग को एक करने के लिए आपको 21 दिन की एक जंग लड़नी पड़ेगी तो आज हम जानेंगे कि आप इस काम को 21 दिन में कैसे कर सकते हो लेकिन सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर असली समस्या कहां पर है इस दिल और दिमाग की लड़ाई से हमें किस तरह नुकसान होता है? जब आपके अंदर एक ही काम को लेकर दो अलग-अलग ओपिनियन होते हैं तो उसकी वज़े से वो काम टल जाता है अगर एक मन कहता है कि उस काम को कर लो और दूसरा मन कहता है कि उस काम को मत करो तो आखिर में आप ये निर्णा लेते हो कि इस काम को आज नहीं कल करेंगे और कल भी आपके साथ यही सब फिर से होता है इसी तरह कई लोगों के साल निकल जाते हैं, उम्र निकल जाती है अंधर ही अंदर एक रसी खीच की प्रतियोगता चल रही होती है और इन सबसे बचने के लिए इनसान चला जाता है मुबाइल, सोशल मीडिया, टाइम पस वाले कॉंटेंट की शरण में ताकि उसके मन की ये तना तनी थोड़ी दिर के लिए शान्त हो जाए लेकिन इससे समस्या हल नहीं होती बलकि इससे समस्या तो और ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि इससे उस इंसान के काम का समय निकल जाता है और उसको और ज्यादा फ्रस्ट्रेशन होने लगता है तो अब जानते हैं कि अगर कैसे अपने मन की इन दू आवाजों को आप एक कर सकते हो दोस्तो 1950 के दशक में मैक्सवल नाम के एक प्लास्टिक सर्जन थे उन्होंने अपने मरीजों में एक अजीब सा पैटन देखना शुरू किया जब मैक्सवल कोई उपरेशन करते थे जैसे की नाक का उपरेशन उन्होंने पाया कि मरीज को अपना नया चेहरा देखने की आड़िट डालने में लगबग 21 दिन लगते थे इसी तरह जब किसी मरीज का हाथ या पैर किसी कारण वश काटा जाता था तो मैक्सवल ने इस बात को देखा कि मरीज को इस नई स्थिती को समझने में करीबन 21 दिन का समय लगता ही है 21 दिन तक वो मरीज एक कालपनिक अंग का आभास करता था इसका मतलब हमारे दिमाग से एक पुरानी मानसिक छवी को खतम करने और एक नई छवी को जमने में कम से कम 21 दिन लगते हैं इसी बात का जिक्र करते हुए उन्होंने अपनी किताब में ये लाइन लिखी थी कि नई आदत बनाने में 21 दिन लगते हैं और फिर उसके बाद ये नई आदत आपकी जिंदगी बन जाती है तो अब आपको अपने मन की एक आवास को चुप कराना है 21 दिन तक और इसकी शुरुआत आप कर सकते हो सुबह जल्दी उठने से जब भी आपका दूसरा मन बोले कि सुबह जल्दी उठने से कोई फायदा नहीं होता थोड़ी देर और सोते रहते हैं तो उसको चुप करा दो आप लगातार जब 21 दिन तक ये काम करोगे तो वो 22 दिन से आपको टूकना बंद कर देगा इसी तरह से अपने ब्रेन को आप ट्रेंड कर सकते हो हार्ट वर करने के लिए यही टेक्निक सेना में जवानों को मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल होती है उनको हमेशा एक रूटीन फॉलो करना होता है चाहे उनका मन हो या ना हो उनके शरीर में दर्द हो या ना हो उनको किसी तरह की चोट लगी हो या ना लगी हो और इसी तरीके से वो बनते हैं मानसिक रूप से अनुशाशित और मजबूत लेकिन आपको इतनी कठोर तफस्या नहीं करनी है आपको तो बस इसका शायद 10 पृतिशत ही करना है आपके लिए ये केवल 21 दिन की जंग है उसके बाद फिर आपके लिए सब कुछ आसान हो जाएगा आपके मन में कोई कन्फूजन नहीं रहेगी किसी काम को लेकर आपके मन में दो आवाज है नहीं होगी और इसी तरह से 21 दिन की प्रेटिस करके आप अपनी किसी भी बुरी आदत को छोड़ सकते हो लेकिन एक नई आदत डालना और एक बुरी आदत छोड़ना दोनों बहुत ही अलग काम है तो किस तरह से आप 21 दिन में अपनी बुरी आदते छोड़ सकते हो इस पर मैं एक पूरा अलग से वीडियो बना दूँगा लेकिन अभी आप इस बात को समझो कि अगर आपने 21 दिन तक वो काम कर लिया जो आप करना चाहते हो आपने एक नई हैबिट को जर्म दे दिया तो आप जिंदगी में खुद से एक जंग जीतकर आगे निकल जाओगे वरना आप वहीं पर फसे रह जाओगे तो इस वीडियो को देखने के बाद भी आपके दिमाग में दो अलग-अलग आवाज आ रही हो आपका एक मन कहरा होगा कि इस वीडियो में जो भी बात बताई गई है आप उसको फॉलो करके देखोगे लेकिन वहीं दूसरा मन आपको बोलेगा कि ये सारी बाते हैं बकवास हैं बेकार हैं चलो कुछ और देखते हैं कुछ मज़ेदार सा देखते हैं यूट्यूब पर तो अब निर्णे आपको लेना है क्या आप अपने मन के इस दूसरी आवास को दबाने के लिए तैयार हो अगर ऐसा है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि क्या आप ये है 21 दिन का चैलेंज लेने के लिए तैयार हैं कि अ कैले बताज महीं जर ये है का अढ़ श्वकते हैं